चाणक के I.S. Academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे लॉंच वेहिकल मार्ग 3 की जो की भारत का पहला कमर्शल मिशन है। भारतिय अंत्रिक्ष अनुसंधान संग्धन ने आंद्र प्रदेश के सतीश धवन अंत्रिक्ष केंद्र से सफलता पूर्वक पहला कमर्शल मिशन लॉंच किया है। इसे लॉंच वेहिकल मार्ग 3 M2 से लॉंच किया गया है। इस मिशन के तहत 36 सेटलाइट को उनकी और्बिट में भेजा गया है। इस मिशन के तहत One Wave Limited के सेटलाइट भेजे गए हैं। यह सेटलाइट One Wave Limited कमपनी के हैं जो की एक UK आधारित स्पेस कमपनी है। जो ISRO की वानिजिक शाखा New Space India Limited का एक ग्राहक है। भारती Enterprises One Wave में एक महत्तपुन निवेशक भी है। One Wave Limited के 36 सेटलाइट को इस मिशन के तहत स्पेस में भेजा गया है। One Wave पांसो अठासे सेटलाइट का एक लो अर्थ और्बिट तारा मंदल स्थापित कर रहा है। जो 36 सेटलाइट को लेकर गया है। यह एक मल्टी सेटलाइट मिशन था। इसकी मदद से लो अर्थ और्बिट में यह पहला प्रच्छेपन था। यह 6 टन पे लोड वाला पहला NSIL रॉकेट मिशन है। साथ यह वन वेव के साथ पहला मिशन भी है। लॉच वेहिकल मार्क 3 की शक्ती की अगर हम बात करें तो मार्क 3 M2 इसरो का अब तक का सबसे ताकतवर रॉकेट लॉच वेहिकल है। यह तीन चरणों वाला प्रक्षेपन यान है। यह रॉकेट 6 टन का भार लेकर स्पेस में गया है। इसके पहले दो चरण में ठोस प्रनौदक स्ट्रैप अन लगे होते हैं। इसके आखरी फेज में L110 लिक्विड फ्यूल होता है। C25 क्रायजेनिक फेज इसका में फेज होता है। इस रोग आगे आने वाले समय में इस रॉकेट की मदद से और भी मिशन लॉच करेगा। जिससे इस रोग को वित्य लाब भी होगा। वन वेब की योजना क्या है इसके बारे में अगर बात करें तो वन वेब लो अर्थ और्बिट में तारा मंडल स्थापित कर रहा है। इन उपग्रहों को 49-49 की संख्या में 12 रिंगों में और्बिट प्लेंज में स्थापित किया जा रहा है। यह और्बिटल प्लेंज प्रत्वी से 1200 किलोमेटर उपर हैं। प्रतेक उपग्रह प्रतेक 109 मिनिट में प्रत्वी का एक पूर्ण चक्कर पूरा करता है। इन सेटिलाइट्स की पूरी संख्या 588 है। इसके साथ ही हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पर कम्प्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, एक नए विशय के साथ, आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्यू सो मचूच। और सबस्क्राइब करते हैं।